हमें तो एक्सपेक्ट ही नहीं था कि हमें ये कॉलेज मिल सकता है। अंतिम राउंड तक अब आपसे ही संपर्क में रहेंगे मैम।
के लिए बाकी स्टूडेंट्स जितने भी बच्चों को अभी अलॉटमेंट नहीं हुई है, मैं फिर बोल रही हूँ, होप नहीं छोड़ना, अभी आगे बहुत कुछ बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्तों। Hello students, welcome to our YouTube channel the Menta. Students, JoSAA का फ़र्स्ट राउंड का अलॉटमेंट आ चुका है और जितनों भी स्टूडेंट्स ने अभी तक अलॉटमेंट नहीं देखा है, काइंडली आप JoSAA के लॉगिन में जाके अपना रिजल्ट ज़रूर चेक कर लीजिए, क्योंकि कुछ फॉर्मेलिटीज़ हैं जो आपको पूरी करनी है, लाइक आपको डॉक्यूमेंट्स अपलोड करने हैं, आपको उसमें एक्सेप्टेंस फीस देनी है, तो आप लॉगिन करके ज़रूर देख लीजिएगा अगर आपको कुछ भी सीट अलॉट हुई है। सो, बाकी स्टूडेंट्स आपके नेक्स्ट राउंड्स में अगर आपको अलॉट नहीं हुआ है तो होप मत छोड़िएगा, अभी और राउंड्स बाकी हैं। JoSAA के अभी सिक्स राउंड्स तक जाना है और आपको कॉलेज ज़रूर अलॉट होगा अगर आपकी रैंक डिजर्विंग है तो। बाकी और भी आपके सी एस ए बी भी मौके हैं एंड आपके सेपरेट काउंसलिंग्स भी हैं जो मैं आपको बताती रहती हूँ। स्टूडेंट्स, आज हमारे स्टूडियो में हमारा स्टूडेंट आए हुए हैं यहाँ पे जो अपने बारे में बताएंगे एंड the Menta ने कैसे इनको हेल्प किया, वीडियोज़ ने हमारी कैसे इनको हेल्प किया। ये जिस क्षेत्र को बिलोंग करते हैं वहाँ पे ज़्यादा नॉलेजेबल कोई भी ऐसा पर्सन गाइड करने के लिए इनके पास नहीं था। ऐसे कई बच्चे हैं, बिहार साइड के भी ऐसे कई बच्चे हैं जो गाइडेंस के अभाव में कॉलेज तक नहीं पहुँच पा रहे हैं और उनको नॉलेज नहीं हो पा रही है। सो, बेटा पहले तो आप अपने बारे में बताइए, अपना नाम बताइए, आप कहाँ से बिलोंग करते हैं एंड आपने लास्ट ईयर्स भी एग्ज़ाम दिया है, आपको क्या-क्या प्रॉब्लम फेस हुई हैं, तो मेंटा ने कैसे हेल्प करी, वीडियोस ने आपको कैसे हेल्प करी है यहाँ तक पहुँचने के लिए जो आपको कॉलेज अभी अलॉट हुआ है।
मैम सबसे पहले तो मैं आपको धन्यवाद देना चाहता हूँ क्योंकि आप ही के गाइडेंस में से मैंने MNIT Allahabad में केमिकल इंजीनियरिंग ब्रांच अचीव कर पाया हूँ। मैंने मैं मेरा घर प्रतापगढ़ में है और हमने रिजल्ट के आने के बाद मैंने पूरा गाइडेंस मैम से मैम से पर्सनल आके लिया है और मैंने the Menta channel से बहुत ही सी, कुछ सीखा है। मैंने पहले साल जब JEE mains का एग्ज़ाम दिया था तो मेरा को कैटेगरी रैंक छब्बीस हज़ार थी। उस पर मुझे कुछ नॉलेज नहीं था कि हमें कौन सा कॉलेज मिलेगा कौन सा नहीं। उसके बाद मैंने सेकंड ईयर जब मैंने एग्ज़ाम दिया jee mains की तो हमारी कैटेगरी रैंक उनतालीस सौ पचास है और मेरी सी आर एल रैंक निन्यानवे हज़ार नौ सौ इकतीस है। और और हमें जो है कुछ गाइडेंस नहीं था, हमने मैम के पास आकर पूरा गाइडेंस लिया। हमने हम प्रतापगढ़ से कानपुर आकर मैम से हमने पूरा संपर्क लिया, डिटेल्स लिए कि हमें कौन सा कॉलेज मिल सकता है कौन सा नहीं, हमने पूरा गाइडेंस लिया है और आज हम मैम के ही अकॉर्डिंग यहाँ तक अचीव कर पाए हैं। अभी हमें प-, फाइव फिफ्थ कॉलेज लॉक हुआ है हमें, जो कि केमिकल इंजीनियरिंग है NIT Allahabad में। अभी मैम के गाइडेंस से हमने फ्लॉट करने का ऑप्शन चुना, चूज किया है। मैम ने हमें बताया कि आपको और भी अपग्रेड ब्रांच मिल सकती है। हमने फर्स्ट प्रायोरिटी पे ईसीई ब्रांच रखी है NIT Allahabad में। मैम को सबसे बहुत बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ।
बेटा आ, थोड़ा सा ये बताइए कि जैसे कि आपको लास्ट ईयर भी आपने एग्ज़ाम दिया, ठीक, इस बार भी आपने एग्ज़ाम दिया।
जी मैम।
लास्ट ईयर आपकी रैंक थोड़ी ज़्यादा थी, इस बार थोड़ी इंप्रूव्ड आई है।
जी।
एडवांस में हालांकि आपकी रैंक नहीं आ पाई है, तो होपफुली आपको आई भी अलॉट हो जाते हैं, बट कोई इशू नहीं है। nit Allahabad आपको अलॉट हो गई है। अभी फ़िलहाल आपको फिफ्थ नंबर की चॉइस अलॉट हुई है, फर्स्ट नंबर की चॉइस आपको सिक्स राउंड तक ज़रूर अलॉट हो जाएगी।
जी मैम।
थोड़ा सा सब्र करो, वेट करो आप, ठीक है। तो ये बताइए कि जैसे आपने तैयारी करी एग्ज़ाम की, सब कुछ आपको आपको प्रॉब्लम्स कहाँ कहाँ आ रही थी, गाइडेंस में आपको कहाँ कहाँ दिक्कतें आई जो कि हमने रिजॉल्व करी हैं थ्रू वीडियोस एंड या फिर पर्सनली आप हमसे मिलने आए, इतनी दूर से आप दो बार आ चुके हैं हमसे मिलने के लिए, बस आप मिलने ही आए थे, अपने डाउट्स क्लियर करने आए थे।
ओके मैम। जी मैम। जी मैम पूरा।
सो, आप ये बताइए आपको आ, कहीं मतलब ऐसा लगा कि हाँ ये फ्रूटफुल रहा, क्योंकि काउंसलिंग तो बच्चे खुद भी कर सकते हैं, ऐसा कुछ स्पेशल तो है नहीं। स्टूडेंट्स भी ये चीज़ कहीं ना कहीं मानते हैं कि भाई काउंसलिंग, लेकिन आपको स्पेशली हमने ऐसा क्या आपको बता दिया कि आपको ऐसा मोटिवेशन आ गया कि नहीं मुझे तो JoSAA के फर्स्ट राउंड में ही कॉलेज मिल जाएगा।
जी मैम, हमें सबसे पहले the menta चैनल हमने सब्सक्राइब किया था, उससे पूरी गाइडेंस लेता रहा। एग्ज़ाम से पहले भी हमने the menta चैनल पे बहुत सारे वीडियो देखे हैं, लगातार देखते हुए आए हैं और हमें बहुत ही गाइडेंस मिला। हमें तो एक्सपेक्ट ही नहीं था कि हमें ये कॉलेज मिल सकता है। सिर्फ हमने आपसे, आपके थ्रू ही ये गाइडेंस लिए और हमने आप ही के अकॉर्डिंग अपने ब्रांच को और अपने कॉलेज को प्रेफरेंस में ऑर्डर में भरे हैं, जिससे हमें ये अचीव हुआ। आपका मैं मैम बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ।
तो अब आप मेंटा को देखते रहेंगे लगातार?
जी मैम, अंतिम राउंड तक अब आपसे ही संपर्क में रहेंगे मैम।
अच्छा ठीक है, तो ऑल द वेरी बेस्ट आगे के राउंड्स के लिए।
जी मैम।
बाकी स्टूडेंट्स जितने भी बच्चों को अभी अलॉटमेंट नहीं हुई है, मैं फिर बोल रही हूँ होप नहीं छोड़ना, अभी आगे बहुत कुछ बाकी है, पिक्चर अभी बाकी है मेरे दोस्तों। फर्स्ट राउंड सिर्फ आपका आज हुआ है, तो कई स्टूडेंट्स के मैसेज आ रहे हैं मैम मुझे फर्स्ट राउंड में अलॉट नहीं हुआ है, तो कोई दिक्कत नहीं है, फर्स्ट राउंड में अलॉट नहीं हुआ है, आगे बहुत कुछ अभी है। अगर अलॉटमेंट नहीं होती JoSAA से, सी एस ए बी तक जाएंगे, एंड तक फाइट करेंगे और कॉलेज हमें रैंक के अकॉर्डिंग अलॉट ज़रूर होगा। सेपरेट काउंसलिंग्स भी होंगी, ज़्यादा रैंक वाले बच्चे अगर सेपरेट राउंड्स में आप पार्टिसिपेट करोगे, जी एफ टी आईज कॉलेजेस मिलने की होप मत छोड़िएगा, आपको ज़रूर मिलेंगे students. So all the very best and best wishes and congratulations to all my students जिनको अभी कॉलेज अलॉट हो गया है। एंड the menta को देखते रहिए, लाइक करिए, फॉलो करिए एंड जितने भी रूरल क्षेत्र के स्टूडेंट्स हैं वहाँ तक, फ्रेंड्स आप ही फ्रेंड्स आप ही के फ्रेंड्स हैं जो रूरल क्षेत्र में जो रहते हैं, जिनको हेल्प नहीं हो पा रही है, बस उनके लिए आप इन वीडियोस को ज़रूर फॉरवर्ड कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। And thank you for loving us, our loving our team and thank you students.